हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की ये वीडियो ख़ास तौर पर पथरी के मरीजों के लिए है। दोस्तों, अगर आप पथरी की समस्या से परेशान हैं या फिर आपको डर है कि पथरी हो सकती है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको कुल मिला के सात ऐसी हेल्दी ड्रिंक्स के बारे में बताएँगे, सात ऐसे पेय पदार्थ के बारे में बताएँगे जिनको अगर आप पीते हैं तो ये आपके शरीर में पथरी को बनने नहीं देंगे और अगर आपकी शरीर में पथरी की समस्या ऑलरेडी है तो धीरे धीरे करके आपकी इस पथरी की समस्या को ये जड़ से ख़त्म कर देगी। तो दोस्तों जानते हैं वो सात हेल्दी ड्रिंक्स कौन कौन सी है। तो दोस्तों सबसे पहले नंबर पर आता है नींबू पानी। जी हाँ दोस्तों, नींबू में जैसा कि आप सभी को पता है सिट्रेट पाया जाता है जो कैल्शियम स्टोन को बनने से रोकता है। इसलिए नींबू पानी का सेवन करना पथरी के खतरे को बहुत ज़्यादा कम कर देता है और अगर शरीर में ऑलरेडी पथरी है तो उसको धीरे धीरे करके हटा देगा। दोस्तों दूसरे नंबर पर जो हेल्दी ड्रिंक है वो है तुलसी के पत्तों का रस। जी हाँ, आयुर्वेद में तुलसी को कई बीमारियों का इलाज करने के लिए इस्तेमाल में हमेशा से यूज़ किया जा रहा है। दोस्तों तुलसी के रस में मौजूद एसिडिक एसिड किडनी स्टोन को तोड़ने में हेल्पफुल होते हैं और इससे होने वाले दर्द में भी फ़ायदा मिलता है। दोस्तों तुलसी के रस में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लेमेटरी ये सारे गुण होते हैं जो ब्लड शुगर के लेवल को कंट्रोल में रखकर शरीर को हेल्दी बनाए रखने में बहुत ज़्यादा अहम रोल अदा करती है। दोस्तों अगली ड्रिंक है अजवाइन का रस। जी हाँ दोस्तों, अजवाइन के रस में ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो शरीर से विषैले पदार्थों को बाहर निकालकर, गंदे पदार्थों को बाहर निकालकर पथरी बनने की जो प्रक्रिया होती है उसको ही रोक देते हैं। आप दिन भर में एक गिलास अजवाइन के डंठल के रस को पानी के साथ ट्राई कर सकते हैं, आपको पथरी की समस्या से ज़रूर निजात मिलेगी। दोस्तों अगली ड्रिंक है अनार का रस। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों अनार का रस कह लीजिए या अनार का जूस कह लीजिए, इसका इस्तेमाल सदियों से किडनी की जो कार्य क्षमता होती है ना उसको सुधारने के लिए किया जाता है। इसमें भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो किडनी को हेल्दी रखने में काफ़ी ज़्यादा लाभकारी माने जाते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में इसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों अगली चीज़ आती है किडनी बीन्स यानी कि राजमा का पानी। जी हाँ दोस्तों, राजमा का पानी पथरी को घुलने और शरीर से बाहर निकालने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। दिन भर में पके हुए राजमा का पानी पीना किडनी स्टोन में कारगर साबित होता है, इसलिए आप इसका भी ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों अगली चीज़ एक हर्ब है जिसका नाम है हार्स टेल। जी हाँ दोस्तों, इसमें एंटीऑक्सीडेंट और सिलिका जैसे कई प्रकार के लाभकारी यौगिक होते हैं। इसका इस्तेमाल यूरिन के प्रवाह को बढ़ाने के लिए किया जाता है, जिससे होता यह है कि पथरी आसानी के साथ यूरिन के साथ बाहर निकल जाती है और ख़ास तौर पर किडनी के जितने भी पेशेंट्स हैं, उनके लिए हर्ब काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद माना जाता है। और दोस्तों, अब आखिरी में बात करते हैं उस ड्रिंक की जिसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, वो है पानी। जी हाँ दोस्तों, पथरी को बनने से रोकने के लिए पानी भी रामबाण इलाज है। रोज़ाना आठ से बारह गिलास कम से कम पानी आप ज़रूर पिएँ। अगर आपको किडनी की पथरी है या कहीं पर भी पथरी की समस्या है शरीर में, तो क्या करेगा ना पानी शरीर से टॉक्सिन पदार्थों को यूरिन के द्वारा बाहर निकाल देगा और बॉडी को भी हमेशा हाइड्रेट रखेगा। तो पथरी की सिचुएशन में पानी भी बहुत ही बेजोड़ ड्रिंक है, जिसके लिए आपको कुछ करना भी नहीं है और पानी तो आसानी से घर में मिल ही जाता है। तो दोस्तों, देखा आपने, ये थी कुल मिला के वो ड्रिंक, वो सात हेल्दी पेय पदार्थ जिनका सेवन करने से पथरी की समस्या से आप निजात पा सकते हैं। तो दोस्तों, यही थी मेरी आज की एक और इम्पोर्टेंट जानकारी आप सभी लोगों के लिए। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो और जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा देना। धन्यवाद दोस्तों।